Greetings to one and all, this is Harshvardhan Tripathi. The Hindu के आज के सेशन में आपका स्वागत है। आज सेकेंड अक्टूबर है, गांधी जयंती है और आज के पेपर में हमें कुछ बहुत सेलेक्ट बातें करनी है। तो वैसे तो ये पेपर का जो फ्रंट व्यू है काफ़ी कलरफुल आया है। इसमें आपको पढ़ना क्या है, इसमें आपको जीएसटी के रेवेन्यूज़ 26% बढ़ गए हैं, आ, ये देखना है। प्रधानमंत्री ने 5G technology launch करी है, इंडिया का नया एरा शुरुआत हो रहा है। इंदौर को cleanest city six year in a row कहा गया, ये इंपॉर्टेंट आपके लिए। और religious tourism gets a push in Jammu and Kashmir, इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो दो स्कीम है हमारी वो हमें फ्रंट पेज पे देखनी थी। एक यहाँ पे न्यूज़ आई है कि ये pollution under control certificate, PUC certificate ज़रूरी है दिल्ली में अगर आपको तेल खरीदना है अक्टूबर 25 से। ये क्यों किया जा रहा है? क्योंकि दिल्ली की हवा एयर क्वालिटी जो है वो काफ़ी आपको बेकार दिखाई देगी जब आप पर्टिकुलरली पार्टिकुलेट मैटर 2.5 और पार्टिकुलेट मैटर 10 को देखोगे। तो एक एक करके हम current affairs को पहले यहाँ पे मेजर जो पांच खबरें हम देख रहे हैं वो कवर करते हैं। यहाँ पे रिलीजियस टूरिज़्म को जम्मू एंड कश्मीर में जो पुश मिला है यूनियन टेरिटरी बनने के बाद, उसमें बस कुछ नहीं है। नवरात्रि और होली, नवरात्रि, दिवाली, दशहरा के टाइम पे स्पेशल पैकेजेस दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे ये कह रहा है कि आपको देखने को मिलेगा कि 43% ऑफ द टूरिस्ट जो कि union territory of Jammu and Kashmir में आते हैं वो या तो वैष्णो देवी या अमरनाथ इन कश्मीर, दो जगह जाते हैं। यानी कि 50% 40% के लगभग लगभग में जो टूरिस्ट हैं वो इन दो होली श्राइन्स में जाते हैं। इनके ट्रिप्स भले ही शॉर्ट होते हैं, इनके ट्रिप्स भले ही शॉर्ट होते हैं, लेकिन जो पिलग्रिम जो वहाँ पे तीन चार दिन बिताता है, तीन चार दिन जो बिताता है, उससे लोकल एम्प्लॉयमेंट जो है वो काफ़ी बढ़ सकता है। इसी तरीके से ऑनगोइंग पीरियड जो है अभी नवरात्रि का चल रहा है, इसमें वैष्णो देवी में जो टूरिस्ट की जो, जो संख्या है, जो मात्रा है, वो बढ़ते हुए नज़र आ रही है, है ना। और बहुत सारे नए अट्रैक्शंस जोड़े गए हैं, माता की चौकी, रामलीला शोज़, प्रभात फेरीज और, और बहुत सारे के फोक डांसेस और इन सब चीज़ों के साथ आपको जोड़ा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये देखना है कि ये जो स्कीम्स हैं हमारी, कि किस स्कीम के अंदर हो रहा है। तो दो स्कीम है हमारी, एक है प्रसाद स्कीम। कौन सी स्कीम? प्रसाद स्कीम। इसमें पिलग्रिमेज रिजुविनेशन की बात है, प्रसाद स्कीम है। और दूसरा है भारत दर्शन। भारत दर्शन नहीं, स्वदेश दर्शन। भारत दर्शन तो आप करेंगे, स्वदेश दर्शन। ये दो टूरिज्म, मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की दो स्कीम्स हैं जिसमें हम अपने यहाँ पे टूरिज्म प्रमोट कर रहे हैं। आपको पता है टूरिज्म काफ़ी ज़्यादा कोविड के बाद इफेक्ट हो गया था। कोविड की वजह से यहाँ पे फॉरेन टूरिस्ट नहीं आ रहे, लेकिन हमारे यहाँ पे पिलग्रिम वाले जो टूरिस्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैं। तो उनको हमें प्रमोट भी करना है और कोशिश करनी है कि जो टूरिज़्म वाले एरियाज़ हैं वो प्रॉपरली डेवलप हो जाएं। तो यहाँ पे ये दो स्कीम आपको प्रिपेयर कर लेनी चाहिए और ये इंपॉर्टेंट है आपके बेसिकली This is important for your G S one also, थोड़ा हिस्ट्री का पार्ट है, बट लार्जली हम कहेंगे ये जी एस थ्री का है कि इंडिया का टूरिज्म पोटेंशियल कितना है, कैसा है इंडिया का जो टूरिज्म पोटेंशियल है। तो उसमें अगर हम बात करें तो इंडिया की रैंकिंग की हम बात करें तो आपको पता है ट्रैवल और टूरिज्म इंडेक्स आता है। क्या आता है? ट्रैवल और tourism index, travel and tourism index, है ना। ये ट्रैवल और टूरिज्म इंडेक्स जो है ये कौन निकालता है? आपको पता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है। इंडिया की रैंक फिफ्टी फोर्थ हुई है, इंडिया की रैंक फिफ्टी फोर्थ हुई है। और रिसेंटली अभी हमने वर्ल्ड टूरिज्म डे देखा था, वर्ल्ड टूरिज्म डे देखा था। ये कब मनाया गया? वर्ल्ड टूरिज्म डे मनाया गया ट्वेंटी सेवन सितंबर को। कब मनाया गया? सत्ताईस सितंबर को मनाया गया। ये वो डे है जो कि United Nations World Tourism Organization observe करता है। भाई इस बार भी इस बार भी टूरिज़्म का जो जो पर्पस है, जो थीम है, वही है, promoting tourism for the people and the planet. तो ये आपको याद रखना चाहिए। ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग है, गिर गई है भाई, इंडिया की रैंकिंग रिड्यूस हो गई है, कम हो गई है। क्यों हो गई है? उसके पीछे का सिंपल रीज़न है, one main reason. What is the one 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 main one main reason? Fall in fall in number of number of foreign tourist, fall in number of foreign tourist, ठीक है, आफ्टर कोविड एक रीज़न। दूसरा रीज़न क्या हो सकता है? दूसरा रीज़न हमारे पास टूरिज़्म में जो गिरावट आई है, fall in economy, fall in economy, fall in economy and aspiration भी कह सकते हो आप। भाई आपने देखा था कि कोविड जैसे ही सेकेंड लॉकडाउन खुला था तो हिली रीजन्स में, हिमालयन रीजन्स में टूरिज़्म बहुत बढ़ा था अचानक से। इसकी वजह से वहाँ पे एनवायरनमेंट में प्रेशर भी आया, वहाँ की लोकल इकॉनमी बढ़ी, लेकिन लोकल रिसोर्सेज पे प्रेशर भी आया, हॉस्पिटैलिटी अफेक्टेड थी क्योंकि उतना स्टाफ था नहीं वहाँ पे, अंडर सर्विसेज हुई। लेकिन ओवरऑल इंडिया में एक स्लो डाउन देखा गया है, हर जगह ये चीज़ नहीं हो सकती है। अ, तीसरा है, तीसरा कारण क्या हो सकता है टूरिज़्म का, टूरिज़्म में गिरावट आने का? Lack of state support, lack of state support, यानी गवर्नमेंट किसी तरीके से सहायता नहीं कर रही थी टूरिज़्म को प्रमोट करने के लिए। तो इन सब चीज़ों को अब सरकार जो है आगे बढ़ा रही है और रिलीजियस टूरिज़्म को आप देख रहे हो कि जम्मू एंड कश्मीर में एक नया पुश देखने को मिलता है। यहाँ पे आपसे कह रहा है कि सितंबर के महीने में देखा जा रहा है कि छब्बीस percent imports G S T revenue बढ़ा है और इम्पोर्ट सर्ज हुए हैं। इसका मतलब क्या है? देखिए, goods and services tax G S T जो है, व्हाट जीएसटी किस तरीके का टैक्स है? एक तरीके का इनडायरेक्ट टैक्स है। कैसा टैक्स है? इनडायरेक्ट टैक्स, करेक्ट है। ये एक तरह का इनडायरेक्ट टैक्स है। इसको कैलकुलेट करने के दो तरीके हैं। इसको एक तरीके से ईयर ऑन ईयर बेसिस से कैलकुलेट किया जाता है, यानी सालाना पिछले साल के इस महीने को इस साल के इसी महीने से कंपेयर किया जाएगा। और दूसरा देखा जाता है मंथ ऑन मंथ बेसिस से। मतलब हम क्या देखते हैं, ये हम ये देखते हैं कि जीएसटी जितना ज़्यादा बॉयंट होगा, कहते हैं जीएसटी जितना ज़्यादा बॉयंट होगा यानी जितना ज़्यादा ग्रो कर रहा होगा, जीएसटी कलेक्शन जितना ज़्यादा ग्रो कर रहा होगा, उतना अल्टीमेटली क्या है, गवर्नमेंट की इनकम जो है, गवर्नमेंट की इनकम जो है वो बढ़ते हुए नज़र आएगी। ठीक, जीएसटी के बढ़ने से क्या क्या दिख सकता है आपको, गवर्नमेंट की इनकम यानी गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो बढ़ रहा है। दूसरा आपको देख सकता है बिजनेस कॉन्फिडेंस जो है, बिजनेस कॉन्फिडेंस जो है वो भी आपको बढ़ता हुआ नज़र आएगा, बिजनेस कॉन्फिडेंस भी आपको बढ़ता हुआ नज़र आएगा। यहाँ पे आपको ट्रांसपेरेंट टैक्सेशन या ट्रांसपेरेंसी इन टैक्सेशन भी आप समझ सकते हैं। Transparency in taxation, transparency in taxation जनता में बढ़ रहा है तभी तो वो टैक्स पे कर रहे हैं आगे से। दूसरा ट्रस्ट ऑफ पब्लिक, तो इसको हम लिख दें सिंपली, लिख क्या लिख दें, पब्लिक कॉन्फिडेंस ऑन टैक्सेशन। क्या लिख दें, पब्लिक कॉन्फिडेंस ऑन टैक्सेशन, ये भी तो बढ़ रहा है, पब्लिक कॉन्फिडेंस ऑन टैक्सेशन। हमें तो पहले ये समझना चाहिए ना कि ये जीएसटी के बढ़ने से हमें क्या क्या चीज़ें हम निकाल सकते हैं, what what are the things that we can draw कि जीएसटी से अगर काफ़ी ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट हो रहा है, कहा जा रहा है कि ये सेवेंथ मंथ है जहाँ पे 1.4 लाख करोड़ प्लस जीएसटी, प्लस जीएसटी देखा जा रहा है। तो जीएसटी के कलेक्शन बढ़ने से ये सारे एरियाज आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट का इनकम बढ़ रहा है। अच्छा, गवर्नमेंट के इनकम बढ़ने से हमारा कोई फ़ायदा, जनता का कोई फ़ायदा? देखिए इसमें आप देख सकते हैं कि वेलफेयर प्रोग्राम्स में, वेलफेयर प्रोग्राम्स जो होते हैं, या हम कह लें under budgetary allocations, budgetary allocations, budgetary allocations बढ़ जाएंगे। यानी कि government proper health, government proper health, government proper education, government proper well, you can say protection of the vulnerable, protection of the vulnerable, इन सब चीज़ों को क्या कर सकती है, प्रमोट कर सकती है। ठीक है, गवर्नमेंट अपने डिफेंस को भी प्रमोट कर सकती है जीएसटी के रेवेन्यूज से। बस इसका प्रॉब्लम क्या होता है जीएसटी के साथ, एक प्रॉब्लम क्या है जीएसटी के साथ? प्रॉब्लम ये है जो इसका जीएसटी सेस है, जीएसटी का सेस, जीएसटी कंपेंसेशन सेस किसको कहते हैं, कंपेंसेशन, कंपेंसेशन टू स्टेट्स। ठीक है, कंपेंसेशन टू स्टेट्स एक इशू है जहां पे स्टेट्स ने आरोप लगाया है कि जीएसटी यानी टैक्सेशन, इनडायरेक्ट टैक्स को सेंट्रलाइज करने की वजह से, इनडायरेक्ट टैक्स में ज़्यादा स्टेट कंसल्टेशन ना करने की वजह से हुआ क्या है, बेसिकली हर स्टेट की जो इनकम पोटेंशियल था या इनकम एवेन्यूज़ थे वो क्या हो गए, कम हो गए, कम हो गए। ठीक है, तो यहाँ पे जो हर स्टेट है वो क्या कर रहा है, आपको देखने को समझ में आएगा यहाँ पे कि हर स्टेट पूरी तरीके से आपको जीएसटी के साथ आने के लिए एक्सेल रेडी नहीं है। जीएसटी के साथ एक बॉडी है, जीएसटी काउंसिल है। ये जीएसटी काउंसिल एक तरह की कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। जीएसटी काउंसिल एक तरीके की कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, जिसका पर्पस क्या रहता है जीएसटी काउंसिल का? जीएसटी काउंसिल का बेसिक पर्पस ये रहता है कि ये टैक्स रेट्स जो हैं, ये टैक्स रेट्स जो हैं ये साल में yearly four times, yearly four times review करती है जीएसटी काउंसिल। ठीक है, ये अरुण जेटली जी के समय आपको पता है ये एक्ट लाया गया था, ये एक्ट लाया गया था, है ना। ऑलराइट, तो ये चीज़ आप याद रखिएगा। और आपको ये भी पता है कि hundred and first amendment act, hundred and first amendment act जो है वो इम्पॉर्टेंट है। तो ये तो हो गई भाई स्टैटिक इन्फॉर्मेशन, ये तो हो गई हमारी स्टैटिक इन्फॉर्मेशन। अगर हम अब आगे बढ़ें अगले पे, प्रधानमंत्री जी ने फाइव जी कॉल्स जो हैं वो फाइव जी टेक्नोलॉजी लॉन्च कर दी है। और वीडियो में आपने देखा होगा कि प्रधानमंत्री एक कार चला रहे हैं, एक स्टीयरिंग चला रहे हैं वर्चुअली, और वो जो कार है बेसिकली वो कार दूसरी किसी लोकेशन पे है, वो मूव कर रही है। तो ये एडवांटेज है फाइव जी टेक्नोलॉजी का। डेटा ट्रांसफ़र इतना फास्ट है कि आप लाइव ऑटोमेशन कर सकते हो, यानी कि आप एक जगह पे बैठे हो और आप दूसरी जगह की कोई मशीन चला रहे हो, तो इट्स लाइक ना इन सेकेंड्स में, सेकेंड्स में सिग्नल्स, जैसे कि आपने गाड़ी को कमांड दिया टू मूव। फोर जी टेक्नोलॉजी में क्या था, फोर जी टेक्नोलॉजी में जो वेव्स ट्रांसमिशन है वो थोड़ा समय लगाती है, तो यानी कि आपने कमांड दिया गाड़ी को आगे बढ़ने का, तो गाड़ी हो सकता हो कुछ पाँच सेकेंड छः सेकेंड के बाद आगे बढ़े। वहाँ पे जो फोटो खींच रहा है कैमरा फोर जी टेक्नोलॉजी से अगर आपको ट्रांसफ़र कर रहा है, तो फोर जी टेक्नोलॉजी से आपको ट्रांसफ़र करने में नुकसान क्या है कि वो इमेज जो आपके पास आएगी उसको हम लाइव नहीं कहेंगे, वो चार पाँच सेकेंड्स का लैग आएगा उसमें। बड़ा डेटा सेट, बड़ा डेटा पैक जो है वो नहीं ट्रांसमिट हो सकता, बड़ी इन्फॉर्मेशन नहीं ट्रांसमिट हो सकती कम समय में। तो ये फाइव जी टेक्नोलॉजी इतना क्विक है, इतना फास्ट है कि आपको तुरंत बिना जो लैग है, बिना लैग के आपको लाइव मशीन्स ऑपरेट करने की कैपेबिलिटी देता है। इससे हमारा स्पेस एक्सप्लोरेशन प्रमोट हो सकता है, इससे हमारा डिफेंस प्रमोट हो सकता है। हमें क्या ज़रूरत है कहीं पे आदमी भेजने की, हम मशीनें भेजेंगे ना फिर। तो ये सारे एडवांटेज देखे गए जीएसटी काउंसिल में। यहाँ पे आप ऑल इंडिया, ये इंडिया मोबाइल कांग्रेस है, ये जो एक पर्टिकुलर टर्म आया है इंडिया मोबाइल कांग्रेस, इसके बारे में आप बिल्कुल पढ़ेंगे। मोबाइल फ़ोन के यूज़र्स को five G technology, wireless technology देखने को मिल सकती है।
इसमें बेसिकली बहुत सारे टेलीकॉम के जो बड़े-बड़े जायंट्स हैं, जैसे कि वोडाफोन हो गया, एयरटेल हो गया और जियो हो गया, ये सारे लोग प्रेजेंट थे। और सब का जैसे कि दिसंबर 2023 तक जियो कह रहा है, 2024 तक एयरटेल कह रहा है, वोडाफोन कह रहा है कि हम कोशिश करेंगे कि हम जी फाइव जी टेक्नोलॉजी सस्ती से सस्ती ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी ने इस मीटिंग में ये भी कहा कि टू जी और फाइव जी की नीयत में यही डिफरेंस है कि टू जी हम बाहर, two G, three G, four G के लिए हम बाहर के देशों पे डिपेंडेंट थे और फाइव जी हमने अपने ही कंट्री पे एक तरीके से आत्मनिर्भर हो चुके हैं हम अपनी टेक्नोलॉजी को लेके। तो ये भारत के लिए अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है, ठीक है। इसके बाद ये जो टॉपिक है, ये इसमें लिखा हुआ है पॉल्यूशन अंडर कंट्रोल सर्टिफिकेट हर व्हीकल के लिए इंपॉर्टेंट है। अ, इसमें दिल्ली के जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं गोपाल राय, उन्होंने एक कॉग्निजेंस लिया दिल्ली की ख़राब हवा की परिस्थिति को ध्यान में देते हुए। दिल्ली में हवा ख़राब होने का कारण बहुत सारा है। नंबर ऑफ़ व्हीकल्स जो हैं सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा हैं। नंबर ऑफ़ व्हीकल्स हो ज़्यादा होने की वजह से वहाँ पे व्हीकलर एमिशन ज़्यादा है। तो इन सब चीज़ों को लिए अगर हम देखें तो एम्बिएंट एयर क्वालिटी इंडेक्स है, क्या है? एम्बिएंट एयर क्वालिटी इंडेक्स है कि नहीं? एम्बिएंट एयर क्वालिटी इंडेक्स है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का। इसमें कितने पॉल्यूटेंट्स हैं? अराउंड अराउंड सिक्स पॉल्यूटेंट्स आपको देखने को मिलते हैं। एम्बिएंट एयर क्वालिटी इंडेक्स में आपको वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से सिक्स पॉल्यूटेंट्स देखने को मिलते हैं। इसी के आधार पे इंडिया ने अपना एयर क्वालिटी इंडेक्स अनाउंस किया था, किया था एयर क्वालिटी इंडेक्स। इंडिया ने अपना एयर क्वालिटी इंडेक्स स्वच्छ भारत मिशन के अंडर, स्वच्छ भारत मिशन के अंडर 2014 में अनाउंस किया था, जिसमें इंडिया, और ये बेसिकली कैलकुलेट कौन करता है? सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड कह लीजिए, एक तरीके से रेगुलेटरी बॉडी है इसकी। एयर क्वालिटी इंडेक्स के अंदर आपको पता है हम आठ पॉल्यूटेंट्स को कंसीडर करते हैं। कितने पॉल्यूटेंट्स को? आठ पॉल्यूटेंट्स को हम कंसीडर करते हैं। ये जो आठ पॉल्यूटेंट्स हैं, दीज एट पॉल्यूटेंट्स बेसिकली इसमें मेजरली जो नुकसान देते हैं वो पी एम टू पॉइंट फाइव है, particulate matter two point five, particulate matter ten. Delhi में पार्टिकुलेट मैटर टू पॉइंट फाइव बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है। तो इन दोनों को ये बेसिकली छोटे छोटे वो पार्टिकल्स हैं जो कि आपकी सांस में चले जाएं तो आपके, आपको लंग्स से रिलेटेड, सांस से रिलेटेड डिजीज़ेस हो सकती हैं, है ना। तो ये जो पार्टिकल्स हैं इनको रिड्यूस करने के लिए इनका, इनका रिडक्शन करना है। फोर्टी परसेंट रिडक्शन हो जाना चाहिए इनका, forty percent in terms of, forty percent in terms of air quality of two thousand seventeen, forty percent reduction in terms of air quality of दो हज़ार सत्रह। यानी दो हज़ार सत्रह में भारत देश की जो हवा क्वालिटी थी उससे कंपेयर करें आज की हवा को तो फोर्टी परसेंट रिडक्शन होना चाहिए P M two point five, P M ten levels में। यही टारगेट दो हज़ार छब्बीस तक अचीव करना है। इसी को हम, इसको क्या कह रहे हैं, ये सब किसके अंदर कर रहे हैं हम? नेशनल क्लीन एयर प्रोग्राम के अंदर।
National Clean Air Programme. National Clean Air Programme as you know was announced in 2019 Ministry of Environment के द्वारा to improve the quality of air. अच्छा, why we need to improve the quality of air? Why do we need to improve the quality of air? Ultimately air quality हमें बढ़ाने की ज़रूरत क्यों है? उसका एक कारण है आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी। सीधा कारण है आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी। इंडिया की लाइफ एक्सपेक्टेंसी अराउंड अराउंड 69.7 या इस तरीके का कुछ हो गया है। पहले जो था वो 71 ईयर्स था, यानी कि 10 साल पहले 71 ईयर्स था, और 10 साल के अंदर अंदर में इतना गिरावट देखने को मिला है हमें। तो ये अपने आप में भारत की हवा क्वालिटी के लिए बड़ी बेकार बात है, और इसीलिए इंडिया कोशिश करता है कि जहाँ पे मेजर पॉपुलेशन रहती है या मेजर एमिटर्स जो हैं उनको हम नज़र रखें। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने एक पब्लिक नोटिस निकाला है जिसमें बोला गया है कि आ, कोशिश करेंगे कि अक्टूबर 25 से इस चीज़ को लागू करते हैं ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है। The level of P M two point five a chief air pollutant in Delhi has been recorded as, इसमें लिखा हुआ है कि over a month according to Central Pollution Control Board बहुत ज़्यादा है। तो आप ये नेशनल इनके बारे में पढ़ सकते हैं। इंदौर को क्लीनेस्ट सिटी का जो ताज है वो फिर से मिल गया है। मध्य प्रदेश क्लीनेस्ट स्टेट है, सूरत जो है वो सेकंड क्लीनेस्ट सिटी है, और नवी मुंबई जो है वो थर्ड है in the terms of population, जहाँ पे 1 लाख से ज़्यादा है। तो अब ये जो सर्वे होता है स्वच्छ भारत, ये इसको कहते हैं स्वच्छ सर्वेक्षण, स्वच्छ भारत सर्वेक्षण, ठीक है। तो ये हम किसके अंदर करा रहे हैं? स्वच्छ भारत मिशन के अंडर करा रहे हैं। तो आपके लिए सर्वे तो इम्पॉर्टेंट है, सर्वे का डेटा भी इम्पॉर्टेंट है, साथ में आपके लिए स्वच्छ भारत मिशन भी जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्वच्छ भारत मिशन का सेकंड फेज़ जो है वो लॉन्च कर दिया गया है, सेकंड वर्जन, है ना। तो ये पढ़ लीजिए आप। इसमें देखिए open defecation O D F status है, ओपन डेफिकेशन फ्री स्टेटस, तो O D F status cities को दिया जाता है, तो उसका सेंस क्या है, है ना। आपको जब ये सब पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या चीज़ें हमें पढ़नी है और क्या हमें नहीं पढ़ना है। आगे बढ़ें तो ये रीजनल न्यूज़ तो आपको पता है हम अवॉइड कर देते हैं न्यूज़पेपर में, कभी हम रीजनल न्यूज़ पे ज़्यादा फोकस करके अपना समय नहीं बर्बाद करते हैं, और हमें कम समय में पेपर ज़्यादा से ज़्यादा कवर करना है, तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम बेसिक बातों को ही करें। तो यहीं आप देख रहे हो कि religious tourism gets a push in Jammu and Kashmir, ये तो हमने देख ही लिया है। इसमें क्या सिटीज़ हुई हैं, क्या डेटा है, इतना आपको डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे पी एम वही फाइव जी कॉल्स जो हैं वो लॉन्च की गई, तो वो भी हमने देख लिया है। G S T revenues rise by 26% वो भी हमने देख लिया है। ये वाली जो खबर है, army expected to boost fire power with induction of artillery guns. Army ने आ, अपने फायर पावर को बढ़ाने का, यानी कि अपनी जो मारक क्षमता है उसको बढ़ाने का ठान लिया है। तो अब इसमें देखिए आपको ध्यान क्या रखना है, ये आपको टारगेट नहीं पूछेगा, आपको टेक्नोलॉजी भी नहीं पूछेगा, आपको नाम पूछ सकता है, है ना। आपको जी एस टू में सिक्योरिटी की जहाँ पे बात आती है वहाँ पे ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं कि ये सब क्या है, ठीक है। जैसे तो आप नाम याद रखिए, जैसे कि धनुष लिखा हुआ है, पहला नाम लिखा हुआ है धनुष, दूसरा लिखा हुआ है शारंग, दूसरा लिखा हुआ है शारंग, फिर M triple seven U L H ultra light howitzers, है ना, वज्र हॉविट्जर्स और A T A G S. So आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ दे, which among the following statements are correct regarding A T A G S. अब A T A G S का आपका वो मतलब ही नहीं पता है, तो फुल फॉर्म भले ही ना पता हो आपको कि advanced towed artillery gun system है, आपको ये समझना ये सारी आर्टिलरी गन्स हैं। आर्टिलरी गन्स क्या होती हैं, वो बड़ी बड़ी तोपें होती हैं जिनसे हम अराउंड अराउंड 500 मीटर 1 किलोमीटर दूर अपने जो गोलियां हैं या जो गोले हैं उनको छोड़ते हैं। जैसे कि मान लीजिए पहाड़ों पे अगर लड़ाई चल रही है, है ना, दो पहाड़ों पे अगर लड़ाई चल रही है, यही इमेजिन कर लीजिए कि ये ऐसी घाटी है और ये इंडिया है, इस साइड अगर इंडिया का चेक पोस्ट है और इस साइड चाइना का चेक पोस्ट है, घाटी है, तो यहाँ पे हम इमेजिन कर लें फॉर अ मिनट, हम सोच लें कि यहाँ पे पानी बह रहा है और अगर यहाँ पे लड़ाई चल रही है तो भाई आपको पता है कि एक आदमी जो है वो अगर गन चलाएगा भी, एक आदमी अगर गन चलाएगा भी तो उसकी गोली तो लगेगी नहीं, उसकी गोली कहाँ तक जाएगी, ऐसे। सिमिलरली अगर इस साइड कोई अगर आदमी है तो वो उसकी भी जो बंदूक है की गोली है वो भी ऐसे चली जाएगी। तो कोई सेंस नहीं है इनका यहाँ पे लड़ने का, और नीचे जा नहीं सकते। ऐसे में हमको टैक्टिकल एडवांटेज देती हैं हमारी आर्टिलरी गन्स, ठीक है। आर्टिलरी गन्स वो होती हैं जो व्हील्स पे माउंटेड होती हैं, व्हील्स पे माउंटेड होती हैं और आप इनसे बेसिकली अटैक कर सकते हो सामने वाले के चेक पोस्ट पे। तो इसीलिए कहते हैं आर्टिलरी जिसकी स्ट्रांग है, आर्टिलरी जिसकी स्ट्रांग है उसका वॉरफेयर जो है वो भी स्ट्रांग होगा। तो इंडिया ने मतलब हमें हिली रीजन्स में अगर टेक ओवर करना है तो कोशिश करनी यही है कि हमारी जो आर्टिलरीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा एडवांस्ड हो, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। तो आर्टिलरी गन्स यहीं पे आपको दिखाएगा कि एम सेवन सेवन को ऑपरेशनलाइज करना है जो कि बेस सिस्टम्स डिज़ाइन कर रहा है। फिर इसी तरीके से आपको पूछेगा हाई अल्टीट्यूड रीजन्स में army K nine Vajra self propelled howitzers को प्रमोट करेगी, ये आप देखने, देख सकते हैं, ठीक है। सो, ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा, बस आपको इसको पढ़ लेना है और इससे आगे बढ़ना है, मतलब इतना ज़्यादा उसमें भी समय हमें बर्बाद अपना नहीं करना है। ये Jamiat lend support, silent support to BJP, ये वाली ऐसी खबरें आप बेसिकली नहीं पढ़ाई करेंगे, ठीक है। सरकार क्या कर रही है इससे रिलेटेड ये सारी चीज़ें आपसे नहीं पूछी जाएगी। सरकार ने क्यों बैन किया है वो हो सकता है पूछा जा सके। ये खबर काफ़ी इंपॉर्टेंट खबर है आपके लिए। अगेन ये आपके जी एस, अ, थ्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे इन्वायरमेंट रिलेटेड बातें आती हैं। प्री के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे आपसे पूछ सकता है कि कॉर्बेट रिजर्व कहाँ पे है, तो Corbett reserve, Jim Corbett reserve Uttarakhand में है। उसके बाद पूछेगा आपसे कि ये फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया क्या रिपोर्ट है ये, और इलीगल फेलिंग ऑफ ट्रीज़ को, यानी कि इलीगली पेड़ों को काटने के लिए आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि पखरू टाइगर सफारी है, जिसके चलते फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया ने पखरू टाइगर सफारी के डेवलपमेंट को सर्वे किया और बोल दिया कि यहाँ पे 6000 पेड़ इलीगल तरीके से काटे गए हैं, जिसमें कि स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यानी उत्तराखंड का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसने इस रिपोर्ट को एक्सेप्ट नहीं किया है और उसने कहा है कि यार हम जांच करना चाहेंगे कि फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया इस कंक्लूजन पे कैसे पहुँचा है। ठीक है, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया को टास्क दिया गया था ये चेक करने के लिए कि पखरू टाइगर सफारी जहाँ पे बनाई जा रही है वहाँ पे देखिए कालागढ़ टाइगर रिजर्व जो है, कालागढ़ टाइगर रिजर्व आपको याद रखना है, कालागढ़ टाइगर रिजर्व कहाँ पे है, जिम कॉर्बेट पार्क में, जिम कॉर्बेट पार्क के अंदर है। ठीक है, तो वहाँ पे इस तरह की बात की गई है। यहाँ पे आपको Anoop Singh forest survey of India के डायरेक्टर का नाम देखने को मिल जाएगा। तो फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया कब बनाया गया था, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया का फंक्शन क्या है, किस मंत्रालय के अंदर काम करता है, इस तरह की इन्फॉर्मेशन आप देख सकते हैं। और फिर आप देख सकते हैं कि ये national park, wild life sanctuary और इनमें क्या डिफरेंस होता है। हालांकि काफ़ी सारे आपको पुराने वीडियोस मिल जाएंगे जो कि इन सारी बातों को ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, तो हमें उस पर ज़्यादा लोड नहीं लेना है, लेकिन हाँ तुरंत ही नोट्स बना लेंगे तो हमारा ज़्यादा फ़ायदा होगा। इंडिया ने United Nation Security Council resolution में वापस से वोट नहीं किया, एब्सटेन किया, किसी भी तरह का अपना हाँ या ना नहीं बोला। रशिया का जो रेफरेंडा था उसके ऊपर, रशिया के रशिया ने आपको पता है यूक्रेन में बेसिकली क्या कराया है, रेफरेंडम कराया है। तो ये इलेक्शन कराने का एक तरीका होता है जिसको हम कहते हैं डायरेक्ट इलेक्शन। क्या होता है? डायरेक्ट इलेक्शन का तरीका होता है। डायरेक्ट इलेक्शन हम क्या कराते हैं? डायरेक्ट इलेक्शन में जनता से सीधे पूछते हैं येस और नो, जनता से हाँ या ना पूछते हैं, तो जनता आती है, डायरेक्ट वोट करती है। तो ये रेफरेंडम हुआ यहाँ पे। तो रेफरेंडम में इंडिया उन चार देशों में से है जिन्होंने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन पे वोट नहीं दिया, है ना। और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल कहाँ पे है बेस्ड है? न्यूयॉर्क में बेस्ड है। इसने आरोप लगाया है, क्या आरोप लगाया है? इसने आरोप ये लगाया है कि ये एनेक्सेशन है, ये एनेक्सेशन है, ठीक। यूनाइटेड स्टेट्स और अल्बानिया नाम के दो देशों ने इस रेजोल्यूशन को बेसिकली प्रपोज किया था और इसी तरह का रेजोल्यूशन जनरल असेंबली में भी पेंडिंग है। तो आप देखेंगे जनरल असेंबली और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के रेजोल्यूशन की महत्वता क्या है। फर्दर आप देखेंगे ऑफिशियल से India has remained consistent in its push for dialogue. यहाँ पे इसी स्पॉन्सर्ड रेजोल्यूशन जब इंडिया ने एब्सटेन किया तो इंडिया ने भी यही कहा, क्या कि हमने हमेशा से कहा है, हमारे परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव जो यूनाइटेड नेशंस में रुचिरा कंबोज, उन्होंने कहा है साफ साफ कि जो भी कुछ हो यूएन चार्टर के हिसाब से हो। तो आपको क्या अपडेट्स हैं वो तो नहीं पढ़ना रहता है हमें, हमें हमेशा ध्यान रखना रहता है कि स्टैटिक एरिया क्या है। तो देख लीजिएगा आप यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल और यूएन चार्टर। तो ये तीन चीज़ें आपको पढ़ने के लिए हो गई आज। और इसमें आपको ये भी ध्यान रखना है कि जनरल असेंबली की पावर्स क्या हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की पावर क्या है, यूएनएससी के मेंबर्स कहाँ से चूज़ किए जाते हैं। अगर मान लीजिए जनरल असेंबली यानी 193 कंट्रीज़ कुछ कह रही हैं और यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पाँच देश कुछ कह रहे हैं जो परमानेंट फाइव हैं, तो किसकी सुनी जाएगी, किसकी चलेगी? तो आपको पता है ना, I think आपको ये ये इन्फॉर्मेशन तो बहुत अच्छे से पता होगी कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली जो है, आप ऐसे कंसीडर करिए कि लोकसभा की तरह काम करती है, जिसमें 193 प्लस कंट्रीज़ हैं। कितनी कंट्रीज़ है? 193 प्लस कंट्रीज़। UPSC के 2022 में, UPSC के 2022 में इस तरीके के क्वेश्चंस देखने को मिले थे, तो यूनाइटेड नेशन से रिलेटेड कि ये जो, जो रीजनल ग्रुपिंग्स हैं, क्या इनको हम यूएनजीए का ऑब्जर्वर बना सकते हैं कि नहीं बना सकते। तो आपको यूएनजीए बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा और कोशिश करिएगा आप यूएन की ही वेबसाइट से पढ़ लें, आप यूएन की ही वेबसाइट रेफर करें इनके बारे में पढ़ने के लिए। और दूसरा जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है, ये one of the principal organs है, one of the six principal organs में से आता है, one of the six principal organs है ना, one of the six principal organs में से आता है, न्यूयॉर्क में बेस्ड है। इसमें पी फाइव है और plus ten non permanent members हैं। इंडिया कहाँ पे है? इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर की तरह है। 2021 से लेके 2023 तक India for a term of two years हुआ है, एट्थ टाइम, आठवीं बार इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर की तरह सेलेक्ट हुआ है। पी फाइव देशों की अगर हम बात करें तो पी फाइव देश में हमारे पास रशिया, यूएसए, यूके, फ्रांस और चाइना आ जाते हैं। इंडिया को भी बोला जा रहा है कि पी फाइव प्लस वन, यानी कि इंडिया को भी एक मेंबर बनाया जाए। रशिया ने अभी हाल फिलहाल में सपोर्ट किया था इंडिया का। तो आप इसमें बस आपको ध्यान यही रखना है कि इंटरजेक्चर्स क्या हैं, यूएनजीए और यूएनएससी किस तरीके से काम करता है और यूएन चार्टर क्या है, what is UN charter, why it was adopted, ठीक है, UN charter and why it was adopted. तो ये वाली बातें आपको इसमें ध्यान रखनी है। बाकी इंडिया ने किस रीज़न के लिए वोट किया, कैसे वोट किया, वो सारी चीज़ें आपको नहीं पढ़नी है इस पेपर में। फर्दर अगर हम आगे बढ़ते हैं अपने पेपर को, न्यूज़पेपर को आगे बढ़ाते हुए, तो यही स्वच्छ सर्वेक्षण सर्वे आया है। इसमें Indore bags cleanest city award for six year, MP ranks first among states. I think ये तो हमने देख ही लिया है, है ना। अब इसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ हमें हटा देना है। छब्बीस डेड, सोलह injured in Kanpur tractor trolley ferrying pilgrims falls into pond, ये भी चीज़ हमारे लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। कार्डियोलॉजिस्ट ने कहा है कि हम सीपीआर के लिए एजुकेशन ड्राइव लॉन्च करेंगे। देखिए ये हेल्थ रिलेटेड इशू है। इंडिया में कार्डियक अरेस्ट की संभावना या ये केसेस क्यों बढ़ रहे हैं, इसके ऊपर ये न्यूज़ है। और क्यों का रीज़न तो नहीं बताया है, लेकिन कहा जाता है कि अगर आपके सामने किसी को अकस्मात इमरजेंसी में अचानक से हार्ट अटैक आ जाए तो आपके पास ढाई मिनट हैं, आप उस व्यक्ति को रिवाइव कर सकते हो या उस व्यक्ति की जान बचा सकते हो। सीपीआर आप जानते हो कि क्या करते हैं, जब हम छाती पे हाथ रख के खूब कस कस के प्रेशर लगाते हैं हार्ट की तरफ, ताकि उसके हार्ट जो बंद हो गया है, पंप नहीं कर रहा है ब्लड को, उसमें जो ब्लॉकेड हुआ है वो वापस से खुल जाए। तो ये चीज़ बोली गई है, डॉक्टर्स ने कहा है कि इसका हमें लोगों को मास ड्राइव, एजुकेशनल ड्राइव कराना चाहिए। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो हेल्थ एजुकेशन है या एजुकेशन अवेयरनेस की बात जहाँ आप करते हैं, वो एक तरीके से मेडिकल इश्यूज़ को रिजॉल्व कर सकता है। यानी कि हर इशू के लिए आपको रश करना ज़रूरी नहीं है कि आप डॉक्टर्स के पास जाएं, अस्पताल की तरफ रश करें। अभी बहुत सारे राजू श्रीवास्तव जी और जिम में अपना करते करते इनको हार्ट अटैक आ गया, फिर वो इतने दिन वेंटिलेटर में रहे। उसके बाद के के जैसे सिंगर, आपने देखा कि उनको हार्ट अटैक आ गया म्यूज़िक के दौरान। बहुत सारे वीडियोस हमने यूट्यूब पे देखे हैं कि लोग वर्कआउट कर रहे हैं और अचानक से सेक्सुअल एक्टिविटी के दौरान भी हार्ट ब्लास्ट बस्ट हो जा रहा है। तो ये क्यों हो रहा है आखिरकार? क्या डाइट चेंज हो गई है हमारी? क्या कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम है? कुछ क्रॉनिक प्रॉब्लम इंडिया में आ रही है? क्या इंडिया के लोग लेथार्जिक होते जा रहे हैं? इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी बहुत सारे उसमें। हाँ, ये बहुत इंटरेस्टिंग खबर थी कि भाई पाँच करोड़ तक का कॉन्ट्राबैंड कोकेन जो है अपने सैंडल में फंसा के मैडम जी आ रही थी और इनको मुंबई में पकड़ लिया गया। वाह यार, ये सब भी मतलब बड़ी बढ़िया खबरें हैं कि ऐसा भी कुछ किया जा सकता है। अपने दिमाग में ना ये लोग चोरी करने का, चोरी चोरी प्रवृत्ति बढ़ाने का ये लोग आइडिया देते हैं कि, कि एयरपोर्ट में कुछ चीज़ छुपा के लेके जानी हो तो कैसे लेके जा सकते हैं। Cheetah that loved Hyderabadi biryani, क्या करेंगे इसको पढ़ के हम, क्या करेंगे इस चीता के बारे में? बस आपको पढ़ना क्या है इसमें, आपको प्रोजेक्ट चीता के बारे में पढ़ना है, प्रोजेक्ट चीता, ठीक है। आपको पता है नामीबिया से कूनो नेशनल पार्क में अभी हम पाँच आठ चीते लेके आए हैं, जिसमें फाइव फीमेल्स हैं, थ्री मेल्स हैं, तो आपको उसके बारे में पढ़ना चाहिए। रशिया ने अपनी ट्रूप्स को विड्रॉ कर लिया है, बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। ईरान की पुलिस की में के स्टेशन में अटैक हुआ, उन्नीस परसेंट घायल हुए। बुर्किना फासो में, ये अफ्रीकन कंट्री है, वापस से कू देखा गया है। और रिफ्यूजी प्रॉब्लम इन श्रीलंका की बात करें तो इसमें भी ये आपको इंडिया के कंटेक्स्ट से इंपॉर्टेंट है। इंडिया श्रीलंका रिलेशंस जो हैं उनके लिए ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। तो आप इसमें रीड करेंगे तो आपको यही पता चलेगा कि जब से दो हज़ार बारह में ये पाकिस्तान से भागे थे और इन्होंने श्रीलंका में रेफ्यूजी रेफ्यूजी रेफ्यूज लिया था, और United Nations UN High Commissioner for Refugees जो है यूएनएचसीआर, उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं। रेफ्यूजी कन्वेंशन है नाइनटीन फिफ्टी वन का, जिसको श्रीलंका ने साइन नहीं किया है, तो आप रेफ्यूजी कन्वेंशन के बारे में पढ़ सकते हैं। आप जानेंगे कि इंडिया ने भी इसको साइन नहीं किया है, है ना। आगे बढ़ते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हो स्वीडन और फिनलैंड दो देश हैं जो नाटो का हिस्सा बनना चाहते हैं, पर अर्डोगन यानी टर्की, टर्की ने कहा है कि आप हमारे वो टेररिस्ट रिलीज़ कर दीजिए बस जो आपने पकड़ रखे हैं, और हम आपको अप्रूवल दे देंगे नाटो की हिस्सेदारी का। तो ये बहुत ज़्यादा फास्ट ट्रैक चल रहा है कि यूक्रेन, नाट-, स्वीडन और फिनलैंड क्या नाटो का हिस्सा बन जाएंगे। तो यहाँ पे हमें देखने के लिए ये ये चीज़ इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। इसके बाद ये आपको नहीं पढ़ना है, scrapping of awards, signal misplaced priorities, government order shuts down all awards instituted through private endowments for which government was not spending anything. ये चीज़ आपके लिए इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। ये, ये जो खबर है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मेडिक-, medicinal fungi may be suitable for identifying novel drugs, this is a, this is a good news that you can read. ये भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से फार्मर्स इंडिया में बहुत मेजर रोल प्ले करेंगे ग्लोबल वार्मिंग को कम करने के लिए। भाई अब I think ये G S two, G S three, G S one का जो कॉन्सेप्ट है इतना तो आपको समझ में आता होगा कि कौन सी चीज़ हमारे लिए इन्वायरमेंट के लिए इंपॉर्टेंट है, कौन सी चीज़ इकोनॉमी की बात है। तो आप सिलेबस को ध्यान से देखिएगा, ये क्लासिफिकेशन आप कर सकते हैं, ठीक है। अ, आगे बढ़ें अगर हम, तो यहाँ पे पी एफ आई की जो बैन है वो इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे लिए। सुप्रीम कोर्ट का जो रिसेंट जजमेंट आया है अबॉर्शन राइट्स पे, जिसमें कहा गया है कि अगर कोई, अ, अविवाहित महिला है, एडल्ट है, 25 साल की है, 18 साल के ऊपर की महिला है और वो शादीशुदा नहीं है और उसको प्रेग-, वो प्रेग्नेंट है और अपनी प्रेगनेंसी को 20 से 24 महीने के बीच में गिराना चाहती है, तो उसमें दिल्ली हाई कोर्ट ने मना कर दिया था उस लेडी को। पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये महिला की रिप्रोडक्टिव ऑटोनॉमी की बात है, उसकी राइट टू लाइफ और इक्वालिटी की बात है, तो आप उससे वो इक्वालिटी नहीं छीन सकते हैं। यहाँ पे medical termination of pregnancy act जो 1971 का है उसको आपको ध्यान से पढ़ना चाहिए और आपको ये भी देखना चाहिए कि बच्चा गिराना जो है वो 312 से लेके 318 आईपीसी में क्या है, एक अपराध की तरह माना जाता है, इसको हम फीटिसाइड कहते हैं। तो ये चीज़ें आपको पढ़ने में आएंगी तो आप इसको ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे। Party congress means for China आपके लिए बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आप मत पढ़िए, ये भी आप मत पढ़िएगा। आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी, वापस से आरबीआई ने अपना रेपो रेट बढ़ा दिया है, यानी रेपो रेट बढ़ने का मतलब ये है कि लोन्स जो हैं वो और महंगे होने वाले हैं। अभी तक आरबीआई कोशिश कर रही थी एकोमोडेटिव रहने की, आरबीआई कोशिश कर रही थी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लोन लें, बिजनेस एक्टिविटी प्रमोट हो सके भारत में, पर अभी यूएस डॉलर, यूएस को काफ़ी, यूएस डॉलर काफ़ी स्ट्रांग होते हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि वहाँ की बैंक्स जो हैं, यूएस की जो बैंक्स हैं, उन्होंने भी वही काम किया जो आरबीआई कर रही है, अपने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया। अब यूएस स्ट्रांग हो रहा है, इस वजह से इंडिया की करेंसी, इंडिया की इकॉनमी अच्छा परफॉर्म करने के बावजूद भी यूएस के कंपैरिजन में पीछे हो जा रही है। तो आपको पता है इंडिया फिफ्थ लार्जेस्ट इकॉनमी है। अब ऐसे केस में इंडिया की आरबीआई ने भी क्या कर दिया, अपने रुपी को रिजर्व करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जैसे ही वहाँ पे इंटरेस्ट रेट्स, जैसे हो ना रेपो रेट उन्होंने बढ़ाए, अपने डॉलर को स्ट्रॉन्ग किया, तो डॉलर को स्ट्रॉन्ग करने की वजह से क्या हुआ, भाई वहाँ पे डॉलर महंगा हो गया। डॉलर महंगा हो जाएगा तो लोग क्या करेंगे, इन्वेस्ट ज़्यादा करेंगे कि कम करेंगे? क्योंकि आप डॉलर में जब इन्वेस्ट कर रहे हो, you are investing in terms of dollars, तो आप कम करोगे इन्वेस्ट, करेक्ट है कि नहीं? आप कम डॉलर इन्वेस्ट करोगे। तो वहाँ पे जो यूएस के जो इन्वेस्टर्स नहीं थे जो इंडिया में इन्वेस्ट करते थे, इंडिया की कंपनीज में जो इन्वेस्ट करते थे, जिसको हम कहते हैं फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट, उन्होंने अपने सारे पैसे वापस ले लिए। वो अपने सारे पैसे वापस खींचने लगे। तो वापस कैसे, मतलब सारे शेयर बेचने लग गए, सारे शेयर ऑलमोस्ट बेचने लग गए। तो भाई इंडिया में फॉरेन करेंसी का इन्वेस्टमेंट नहीं है, तो ऑब्वियसली हमारा रुपी और डाउन जाता हुआ दिखाई दिया। ऐसे में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने फिर से रुपी को स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश की है, आ, ताकि रुपी इतना आसान ना रहे, इतना ईजिली अवेलेबल ना रहे। जब कोई चीज़ ईजिली अवेलेबल नहीं रहती है करेंसी के टर्म्स में, तो ऑब्वियसली बात है कि आप, इन्वेस्टमेंट इंडिया कम करेगा, तो ऑब्वियसली बात है कि सामने अदर करेंसीज पे भी इसका असर पड़ सकता है जो हमसे, आ, जो हमसे इम्पोर्ट करते हैं। तो ये चीज़ें फाइनेंस मिनिस्ट्री ने बोली कि हमारा जो इन्फ्लेशन टारगेट है वो सिक्स परसेंट है अपर लिमिट की, और six point seven percent, eight percent अभी चल रहा है। आरबीआई के इस मूव के बाद हो सकता हो कि इन्फ्लेशन हमारा कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स वाला सीपीआई इन्फ्लेशन जो है वो हमारा कंट्रोल होता हुआ नज़र आए। तो ये मेन बातें थी आज के पेपर में जो आपको पढ़ लेनी चाहिए, ठीक है। सो बाकी सारी चीज़ें तो आई थिंक, uh, पूरा पेपर तो आपको नहीं पढ़ना है, जो मार्क्ड आर्टिकल्स है सिर्फ वही पढ़ने हैं। सो आज के सेशन को हम यहीं पे ख़त्म करते हैं। This was Harshvardhan Tripathi signing off from today's the Hindu session. I hope ये सेशन आपको मतलब भर का, मतलब बहुत ज़्यादा देखिए current affairs आज था भी नहीं, मतलब भर के current affairs थे, छोटी छोटी बातें थी, और आपके पास रीडिंग टारगेट्स हैं संडे के लिए, ठीक है। नवरात्रि की आपको सब, आप सबको शुभकामनाएं, और आशा करता हूँ कि दशहरा दिवाली में जहाँ पे पूरी, पूरा भारत जो है वो फेस्टिवल मना रहा होगा, आप ऐसे सौ फेस्टिवल सौ लोगों के साथ प्रशासनिक अधिकारी बन के बनाएं, ये मेरी दुआ है, ये मेरी दिलो तमन्ना है। और पूरे तरीके से हम आपके लिए इस जगह पे प्रयासरत हैं और आशा करते हैं कि आप त्यौहार ना मनाएं, मेहनत करें ताकि ऐसे सौ त्यौहार आप हर साल धूमधाम से मनाएं। तो साइन ऑफ करता हूं मैं आपसे आज के सेशन में, मिलते हैं आपसे अगले सेशन में।